Hi friends, welcome to my YouTube channel. आज मैं बना के लाई हूँ रेडीमेड chutney की रेसिपी। जी हाँ, ये chutney बना के, सूखा बना के इसको फ्रिज में स्टोर कर सकते हैं। दो महीने तक ये कुछ भी नहीं होगा। मस्त इडली, डोसा, उपमा किसी के साथ भी खाइए, ये बहुत ही अच्छी chutney है। premix इसको मैं बना के दिखाती हूँ। एक बाउल में इसको दो तीन चम्मच ले ले। देखिए इस तरह से दो तीन चम्मच ले ले इसको chutney का पाउडर को। फिर इसके अंदर डालेंगे थोड़ा सा पानी। नॉर्मल पानी डालिएगा, गर्म पानी डालने की कोई ज़रूरत नहीं है। बस थोड़ा थोड़ा पानी डाल के पहले मिक्स कीजिए, जितना गाढ़ा आपको चाहिए, लेकिन ये chutney गाढ़ी ही अच्छी लगती है। देखिए इसको मिक्स कर ले। देखिए इस तरह से, देखिए इस तरह से मिक्स कर ले। थोड़ा गाढ़ी लग रही है और थोड़ा पानी डाल के इसे मैं मिक्स कर लूँगी। और मिक्स करने के बाद इसको कम से कम पाँच मिनट ऐसा साइड में रख दीजिए, ताकि जितने भी मसाले जो भी है ना वो पानी ऑब्जर्व कर ले और ये फूल जाए chutney, एकदम रियल हो chutney जैसी लगनी चाहिए ना। तो थोड़ा पाँच मिनट पानी मिला के पाँच मिनट ऐसे साइड में रख देना है। फटाफट इसको मिक्स करके साइड में रख देंगे। हम लोग इडली डोसा बना दे तो बस तैयार। chutney की झंझट ही ख़त्म है कि बनाना ही है एक अलग से ऐसे करके। लीजिए देखिए मिक्स कर लिया मैंने, रेडी हो गया ये premix वाली chutney की रेसिपी। चले बनाते हैं, लेट्स गो। सबसे पहले खाली एक कढ़ाई ले लिए, इसको धीमी आंच में एकदम गर्म कर ले, अच्छे से धीमी आंच पे गर्म कर ले। ये एक कप मूंगफली, हाँ जी हाँ, एक कप मूंगफली है, इसको अच्छे से लाल स्पॉट होने तक भून ले। देखिए इस तरह से लाल लाल स्पॉट होने तक इसको अच्छे से भून ले, जब तक फुट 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 आवाज़ आता है ना, पूरा एकदम भुन जाए तक, कच्चा नहीं रखना है, अच्छे से भून लेना है ना। देखिए अच्छे से भुन गया है, देखिए रेड रेड स्पॉट्स आ गए। अच्छे से इसको भूनने के बाद इसको निकाल लें। फिर उसी फ्राइंग पैन में आधा कप चना दाल, जी हाँ चना दाल, चना दाल इसको भी डाल के अच्छे से भून लेना है। बहुत ही टेस्टी लगती है जी, आंध्रा स्टाइल chutney है ये, premix है। ऐसे बहुत सारी चटनियाँ मैं बना के रखती हूँ। सुबह के टाइम बहुत हड़बड़ी रहती है ना, बनाओ chutney बनाओ भिगो नारियल के, सब इसी में हो जाएगा। इसे अच्छे से पाँच मिनट तक भून के उसको भी निकाल लेना। ये आधा कप सूखा नारियल है, जी हाँ सूखा नारियल है, आधा कप इसको मैं डाल ले रही हूँ। एक्चुअली क्या गीला है नारियल था, इसको पानी निकालने के बाद मैंने ऐसे ही रख दिया था फ्रिज में, तो ये सूख गया, तो सूख गया तो उसको यूज़ कर लिया मैंने। अब बाहर मिलता है ना सूखा नारियल, उसको आधा कप ले ले, सब आधा आधा कप ले ले, है ना। इसको भी अच्छे से लाल स्पॉट होने तक इसको अच्छे से भून ले। सब चीज़ें भुनी हुई है, फटाफट पीस ले, मस्त एकदम रेडी हो जाएगा premix. ये तो ये आधा कटोरी नारियल को अच्छे से लाल लाल स्पॉट आने तक अच्छे से भून ले इसको। खाली कढ़ाई में सूखा नारियल डालने से क्या ख़राब नहीं होता, दो महीने तक ये chutney <laughs> premix, chutney premix. बस इसको भी निकाल लें हम लोग। बस एक एक करके सब फ्राई कर लेना है गरम कढ़ाई में, कोई तेल उल डालने की ज़रूरत नहीं है। ये दो चम्मच उड़द दाल है। जी हाँ, उड़द दाल भी, इसे भी थोड़ा सा अच्छे से रोस्ट कर ले, थोड़ा उसका कच्चापन चले जाए, बस इतना ही है, क्योंकि पका नहीं रहे ना हम लोग, तो कच्चापन चले जाए, इसे यही पकाना है, इसका भून लेना ही पकाना है इसका अच्छे से। देखिए इस तरह से मस्त भून ले इसको। आपको अगर मेरे वीडियोस अच्छे लग रहे तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट्स करना तो बिल्कुल ना भूलिएगा। कैसा लगा आप लोग को भी chutney का री premix रीमिक्स <laughs> नहीं premix. <laughs> बस इसको अच्छे से भून ले, इसको भी हटा लेंगे। फिर इसके अंदर डालेंगे आठ दस लहसुन की कलियाँ। फिर जितना तीखा खाते हो आप लोग, लाल मिर्च नहीं, लाल मिर्च है ना, जितना तीखा खाते हो उतना डाल लें, क्योंकि इसमें मिर्ची कहाँ से आएंगे, हरी मिर्ची डालेंगे तो chutney ख़राब हो जाएगा, क्योंकि वो थोड़ा पानी वाली होती है ना, ये तो सूखी है पूरी। तो जितनी चाहिए आप उसको लाल मिर्च इसमें डाल लें। मैं थोड़ा डाल रही हूँ लाल मिर्च, क्योंकि थोड़ा खाते समय स्पाइस लगा तो अच्छा लगता है ना मिर्ची का, इसलिए मैं डाल रही हूँ छः सात, छः सात ऐसे डाल रही हूँ। देखिए हाँ, छः सात डाल रही बराबर, सात आठ, जैसे आप लोग तीखा खाते हो उसके अनुसार आप लोग उसको डाल लें। फिर इसको भी अच्छे से फ्राई कर लें। फ्राई करते समय मस्त खुशबू आती रहती है जी एकदम chutney का। ये ऐसे ये ये नॉर्मल मतलब इडली डोसा का chutney का premix है, सांभर का premix मिलता है होता है, इडली का premix बनता है, डोसा का तो premix बनता है। आप लोग मुझे कमेंट्स तो कीजिए, एक एक चीज़ें मैं बताते चलूँगी आप लोग को, और आप लोग को ईजी हो जाएगा सुबह का नाश्ता बनाना। यह है करे पत्ती। जी हमारे यहाँ जमा जम बारिश गिर रही है, जो मेरे आंगन में करे पत्ती का पेड़ है, लेकिन मैं जाके ले नहीं सकती, पूरा पानी भरा हुआ है, तो इसलिए सूखा हुआ करे पत्ती था घर में, इसलिए मैंने दो डंगल डाल लिया। अगर आपके पास कच्चा है तो डाल के डाल दीजिए, इसमें भुन जाएगा, क्योंकि पत्ता सूखने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता ना भुनने में। इसके अंदर डाल रही हूँ एक चम्मच उतना जीरा। जी हाँ, जीरा डाल ले, फिर इसको अच्छे से भून ले। याद रखिएगा गैस का फ्लेम एकदम लो रखना है, ताकि अच्छे से मसाले भुन जाए, जले नहीं। चलेंगे तो ना जल जाएगा ना, तो फिर जब भी chutney बनाओगे ना तो कड़वापन आएगा, कड़वापन आएगा तो अच्छा नहीं लगेगा, खा नहीं पाएंगे, फिर सामान वेस्ट, टाइम वेस्ट, सब वेस्ट। बस उसको भी निकाल लेना है। फिर इसके बाद ये भुना हुआ चने हैं। जी हाँ, भुना चने, इसको ना चने का आता है ना, दाल आता है, चना दाल आता है ऐसा भुना हुआ, लेकिन मेरे पास नहीं था, तो फिर ये जब भुने हुए चने थे तो इसको मैं डाल के थोड़ा सा रोस्ट कर ले रही हूँ। हाँ, अगर आपको चना दाल डालना पसंद नहीं है, ये कच्चा रह जाएगा ऐसा करके थॉट अगर आपको ऐसा दिमाग में लगे, तो यही चने की क्वांटिटी ज़्यादा कर ले, है ना। ये जैसे मैंने ये आधा कप डालता तो एक कप डाल लें, अच्छे से भून के निकल। देखिए ये सारे चीज़ें मैंने भून लिया, मूंगफली, चना दाल, उड़द दाल, नारियल, हरी मिर्च, लाल मिर्ची, पूरे अच्छे से इसको भून के पूरा ठंडा कर लेना। गरम में पीसना बिल्कुल नहीं, गरम में पीसने से ना चुपक जाएगा, फिर उसको एकदम लम्स आ जाते हैं।
अच्छा ठंडा कर ले, फिर इसको अच्छे से बारीक जितना हो सके उतना पीस ले, ठीक है। फिर एक कढ़ाई में हम लोग चार चम्मच उतना तेल लेंगे, थोड़ा ज़्यादा ले, तड़का है ये, उसका तड़का है, जी हाँ तड़का है, तड़का है। इसको थोड़ा सा गर्म होने दे। हाँ हाँ मैं एक चीज़ बताना भूल गई, उसमें ना थोड़ा सा ऐसा इमली डाल लें। इमली डालने से हल्का सा खट्टापन आता है, बहुत टेस्टी लगता है। ये ऑप्शनल है, हम साउथ इंडियंस इमली डालते ही हैं। अगर आपको पसंद नहीं है तो आप स्किप कर सकते हैं, लेकिन वो इमली डालना बताना भूल गई। इमली के शीड्स निकाल लेना, फिर उसके साथ ही पीस देना। जैसे तेल गर्म हो गया, इसके अंदर डाल रही दो चम्मच उतना उड़द दाल। भाई हम साउथ इंडियन chutney बना तो उड़द दाल चना दाल के बगैर तो बनेगी ही नहीं, है ना, वो खुशबू अलग ही रहती है। अच्छे से भुनने देना इसको भी chutney तेल में उड़द दाल, थोड़ा सा कलर चेंज होने जैसे, मस्त खुशबू आने जैसे। क्या खुशबू आती थी उड़द दाल अगर भुनती है तो। फिर इसके अंदर डाल आधा चम्मच जीरा, तड़का है, chutney का तड़का तैयार कर रहे हैं हम लोग। पीस लिया मैंने उसको, दिखाती हूँ मैं आपको। फिर इसके अंदर डालेंगे क्या, आधा चम्मच सरसों। हाँ, इन लोग को अच्छे से फूटने देना। कभी भी सरसों जीरा तेल में डाले तो फूटने दे, फूटने के बाद ही सब्जियाँ जो भी ये चीज़ यूज़ करें, है ना। बहुत सर्जन के बस तेल में डाल दिए, छौंक लगा दिए कि बस सब्जी डाल देते, तो उसमें क्या कड़वापन आता है, वो सरसों मुँह में आता है। तो अच्छे से भून ले। देखिए कितना अच्छा कलर भी चेंज हो जा रहा है इसका, और खुशबू तो बहुत अच्छी आ रही है जी। बस ऐसा premix बना लेते तो फिर सुबह का काम आसान हो जाता है, ज़िंदगी आसान हो जाती है, क्योंकि लेडीज़ लोग को सुबह उठते साथ सोचना पड़ता है सुबह नाश्ता क्या बनाए, दोपहर को खाना क्या बनाए, रात को क्या बनाए, वो एक टास्क होता है हम लोग के लिए। फिर इसमें डाल रही तीन चार <laughs> लाल मिर्चें। जी हाँ, टास्क ही होता है, सोचना पड़ता है बच्चों के साथ तो और ज़्यादा सोचना पड़ता है, ये सब्जी ये नहीं खाएगा, वो सब्जी वो नहीं खाएगा। बस तीन चार लाल मिर्चें तड़के में डाल लेना है, भुन रहा है देखिए। फिर इसके अंदर डालूंगी मैं करी पत्ती एक डंगल, इसे भी डाल के अच्छे से भून लेना है हमें। बहुत अच्छी खुशबू आती है जी। ये तो दो तीन महीना तो रह ही जाता है, लेकिन मैं सजेस्ट करूँगी आप लोग को दो महीने से पहले ज़्यादा यूज़ ना करें, कम क्वांटिटी पे बनाएं, फिर ख़त्म हो तो फिर बना ले। आपको तो बनाना सिखा चुकी हूँ ना, कम कम बनाए, ख़त्म करें, फिर नया बनाए। बस भुन गया है। देखिए इसको मैंने मिक्सी में पीस लिया, जो जो दालें हमने फ्राई करके रखी थी, देखिए मिक्सी में इस तरह से पीस लिया जी। जितना हो सके उतना नरम पीसे, अगर नहीं होता थोड़ा बहुत दरदरा रहने से भी कोई बात नहीं। देखिए अच्छे से ये हो गया है, मिक्सी में पिस गया है। इसे हम लोग बोल में ट्रांसफ़र करेंगे। एयर टाइट कंटेनर में रखना है, है ना। फिर इसके अंदर डाल रहे आधा चम्मच नमक। अभी नमक भी तो चाहिए ही ना जी, नमक डाल लिया, आधा से एक चम्मच तक नमक डाल लीजिए। हाँ, जब chutney mix करते समय अगर नमक कम पड़ता है तो आप थोड़ा और मिला लें, लेकिन मैं एक साथ ही डाल देती, कौन झंझट फिर उसके अंदर सिर्फ पानी मिलाओ, ख़त्म काम।
इसको अच्छे से मिक्स कर लें। देखिए अच्छे से मैंने मिक्स कर लिया इसको। फिर ये एट एट डब्बा है मेरे पास, आप कोई भी डब्बा ले लें, स्टील का भी डब्बा चलेगा, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। लेकिन प्लास्टिक का थोड़ा एट एट तो ऐसा देखें ढक्कन अच्छे से रहे, हवा हवा ना जाए, नहीं तो गुठलियाँ बन जाएंगी, हवा चली जाएगी। तो फ्रिज का भी, फ्रिज में भी रखो तो भी हवा चली जाए तो गुठलियाँ वुठलियाँ बन जाएंगी, इसलिए ढक्कन अच्छा वाला कोई भी डब्बा ले ले। फिर उसके अंदर ये premix डाल लें, chutney premix डाल देने के बाद देखिए कितना मस्त दिख रहा है। बस इसके अंदर डालेंगे अभी जादू <laughs> तड़का, तड़का जो हमने बनाया था इसको डाल लें। हल्का सा गर्म रहेगा तो चलेगा, लेकिन बहुत ज़्यादा गर्म में मत डालें, हल्का गर्म हो जाएंगे। कोई भी premix बनाए, कोई भी चीज़ स्टोर करने के लिए रखे ना, ठंडा करके ही रखना है, नहीं तो गर्म में ना ख़राब होने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। बहुत सारे जन देखो राइस हो, दूध हो, जैसे गर्म रहेगा फिर कहीं हड़बड़ी रहेगी तो तुरंत रख देते फ्रिज के अंदर, तो ख़राब हो जाता है। जितना दिन रहता है ना तो शेल्फ लाइफ ख़राब हो जाता है, तो गर्म गर्म में रहता है ना तो ख़राब हो जाता है। ठंडा करके सब चीज़ अंदर डालें फ्रिज के अंदर। <laughs> फिर इसको अच्छे से मिक्स कर ले। देखो इसको तड़का डालने के बाद एकदम पूरा अच्छे से मिक्स कर ले। अभी गरम गरम तेल डाले तो थोड़ा गुठली टाइप लगती है, लेकिन गुठलियाँ नहीं है जी, वो तेल है। अच्छे से इसको मिक्स कर ले, बस रेडी हो गया टेस्टी टेस्टी इडली डोसा के लिए premix की रेसिपी। अच्छा लगा तो एक like share subscribe my channel, जो मुझे बहुत अच्छा लगेगा। आप लोग का कमेंट्स भी करेंगे तो। बस इसको ढक्कन लगा दे, अंदर रख ले। जब इडली डोसा जो भी करे, आप इडली डोसा पे फोकस करें, chutney का तो टेंशन ही नहीं है। निकाले, पानी में मिला लिए, खा लिए, बच्चे भी मदद कर देंगे, हाँ मम्मी हम लोग chutney बना देंगे करके। बस मिक्स हो गया, रेडी हो गया जी। अच्छा लगे, thanks for watching.